Hello and welcome to Telly Talkies दोस्तों, बिग बॉस सीजन 16 के घर के अंदर साल 2022 का आखरी वीकेंड का वार मनाया गया और ऐसे में कृष्णा भी शेक भी आई, वो कृष्णा भी शेक जो की करते हैं बिग बॉस का ही शो यानि की बिग बस और ऐसे में कृष्णा को पता है इस शो का हर एक बाव तभी तो, घर के अंदर आकर कृष्णा ने दी घरवालों को रांकिंग जिसको सुनकर उड़ गए सब के होश और चुना और निमृत को लगा बड़ा जटका क्या कुछ हुआ है? चलिए हम आपको बताएंगे इस रिपोर्ट में टेली टाप की स्की लेकिन अगर नहीं किया है अभी तक आपने चानल को सब्सक्राइब जरूर करीं और बेल आइकन को दबाएं बिगवाउस के घर के अंदर आये कृष्णा अभिशेग और कृष्णा ने बताई घरवालों की सही रैंकिंग जी हाँ हर साल घर के अंदर कोई ना कोई कैस्ट आता है जो आकर घरवालों को उनकी रैंकिंग बताता है और इस बार कृष्णा ने निभाया ये पर्ज नमबर दो के पाइदान पर कृष्णा ने शिव को खड़ा कर दिया शिव ठाकरे जो की शो में बहुत अच्छा खेल रहे हैं तो वहीं नमबर तीन पर कृष्णा अभिशेक ने कहा कि मेरे लिए इस शो में जो शकुनी का काम कर रहे हैं और जो मुझे दमदार लग रहे हैं वो है साजित खान तो साजित सर आजाएं और आप खड़े हो जाएं नमबर तीन के पाइदान पर ये तीन पोजीशन ही बोली थी कृष्णा ने कि अर्चना और निम्रित का तो चहरा देखने लायक था क्योंकि अर्चना को तो लग रहा था कि वो तो टॉप त्री में पर पाँचवा पाइदान यहां पर शिव ने अब्दू को दिया और कहा कि अब्दू यू डिजर्व टू बे इन टॉप पाइद तुम सच में बहुत प्यारे लगते हो त्यूट लगते हो और तुम्हारा यही अंदास वैंस को पसंदा रहा है नमबर छे पर कृष्णा ने शालीन को रखा लेकिन वहीं नमबर साथ पर तीना दक्ता को सौंदर्या के तो होश उड़ गए थे क्योंकि सौंदर्या को तो समझ नहीं आ रहा था उसके साथ क्या हो रहा है पर सौंदर्या को दिया नमबर आठ का पाइदान और नमबर नौ पर कहीं जाकर आया निम् और दसवे नमबर पर था स्टैन क्योंकि स्टैन तो नहीं दे रहा है घर में कोई भी कंटेंट टॉप टेन से कृष्णा ने सुंबुल को पूरी तरह से आउट ही कर दिया वेल आप क्या कहेंगे कृष्णा विशेख की इस रैंकिंग को लेकर हमें कमेंट्स में आप जरूर लिख कर बताएं वीडियो को लाइक और शेयर कर आप ना पूलें